खबर रीवा से हैं जहां मुक मंतरी तीर्थ दर्सन योजना से रीवा रेलवेश टेशन से 17 सितंबर को तीर्थ दर्सन विशेश ट्रेन तिरूपती के लिए रवाना होगी इसमें रीवा जीले के 350 पात्र बुजुर्ग को तीर्थ यात्रा का अफसर मिलेगा कलेक्टर मनोज पुस्प ने इस संबन में बताया कि तीर्थ दर्सन योजना के लिए 9 सितंबर तक निर्धारित प्रमपत्र में आवेदन लिया जा रहा है जनपत के मुख कारपालन अधिकारी तथा मुख नगरपाली का अधिकारी पात्र वेक्तियों के आवेदन पत्र तयार करवा रहे हैं लेक्टर ने बताया कि इस योजना से 60 वर्स से अधिक आयू के ऐसे बुजर्ग जो आयकरदाता तथा सास की कर्मचारी ना हो वे तीर्थ यात्रा कर सकते हैं महिलाओं को न्यूंतम आयू में दो वर्स की छूड़ दी गई है प्रतेक तीर्थ यात्री को आवेदन पत्र के साथ आधार कार्ट तथा कोविट टीका करन का प्रमार पत्र लाना आवश्यक होगा तीर्थ यात्रा दर्सन यात्रा पूरी तरह से निसुलक है जन्पत के मुख गारपालन अधिकारी तथा मुख नगरपाली का अधिकारी पात्र बुजुर्गों की सुची ततकाल कलेट्रेट कारियाले में उपलाब्द कराएं पात्र बुजुर्ग 9 सितंबर तक क्यात्रा के लिए आवेदन कर सकते हैं लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उप्लब्ध है नैशनल हॉस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेश पटेल के द्वारा उप्लब्ध करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाईल नंबर 9 69 12 8 8 5 6 0 पर या फिर संपर्क करें 7 5 6 6 8 3 1 5 5 1 पर हमारा पता है नैशनल हॉस्पितल समानतिराहा रीवा संपर्क करें 0 7 6 6 2 3 5 9 9 7 4 पर या फिर संपर्क करें 8 6 0 2 8 8 5 9 9 0 पर